बिहार के गया जिले में सी आर पी एफ और बिहार पुलिस ने चार नक्सलियों को मार गिराया। नक्सलियों के पास से तीन ए के सैंतालीस और एक इंसास राइफल के अलावा भारी मात्रा में तबाही का सामान बरामद।
आज इनकाउंटर हुआ। इनकाउंटर में चार नक्सली मारे गए हैं, जिसमें एक जोनल कमांडर हैं।
बिहार सरकार के मंत्री रामसूरत राय को बर्खास्त करने की मांग पर अड़े TEJASWI YADAV. एक अप्रैल तक बर्खास्तगी नहीं होने पर करेंगे आंदोलन।
अब इतना एविडेंस आने के बाद भी हम उम्मीद करते हैं कि मुख्यमंत्री जो है कुछ कार्रवाई करेंगे, नहीं तो एक अप्रैल को सी एम हाउस में एक दारू का ठेका खोल लेंगे, जिससे मंत्रियों को बचाया जा सके, और तो कोई उपाय है नहीं।
बिहार के मंत्री रामसूरत राय के सब्र का बांध टूट पड़ा। TEJASWI YADAV को ललकारते हुए कहा कि PATNA के गांधी मैदान में आकर फरियाद लें।
मुजफ्फरपुर का घर मेरा है, PATNA के अंदर मेरे भी लोग हैं, मेरा भी परिवार है, मेरा भी कुटुंब है, मेरा भी खानदान है। तुमको इच्छा हो, इतना अगर घमंड हो तो गांधी मैदान में झंडा गाड़ के फरिया लो।
झारखंड की मधुपुर विधानसभा में सत्रह अप्रैल को होगा मतदान, दो मई को होगी मतगणना। निर्वाचन आयोग ने पूरी की चुनाव की तैयारी।
उपचुनाव घोषणा भारत निर्वाचन आयोग के द्वारा आज शाम को किया गया है और मतदान जो होगा वो सत्रह अप्रैल को होगा।
सरायकेला खरसावां जिले में पच्चीस वर्षीय एक युवक ने चॉकलेट का लालच देकर छह वर्षीय मासूम बच्ची के साथ दुष्कर्म किया। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है।
जो इसमें शामिल अपराधी हैं, हम लोग उसको पुलिस के पकड़ में है। वो जो भी कड़ी से कड़ी सजा दिलाने के लिए जो कानून में प्रावधान है वो हम लोग इसमें कर।
धनबाद में कोयले पर वर्चस्व को लेकर दो गुटों में जमकर गोलियां चली। मामला शांत कराने गई पुलिस की टीम पर की गई पत्थरबाजी।
दोनों पक्ष से पहले वार्ता करने का प्रयास किया गया था, लेकिन वो असफल रहा। आज जो दोनों के बीच जो झड़प हुआ है उसको देखते हुए लोकल सेल और बाकी का जो यहाँ काम होने वाला था कोलियरी में, वो सारा अगले आदेश तक बंद करवा दिया गया है।
मोकामा पुलिस ने दो कुख्यात अपराधियों को धर दबोचा। एक देसी कट्टा, चार कारतूस और एक मोबाइल फोन बरामद। मुजफ्फरपुर के मालीघाट में एक युवक की गोली लगने से मौत हो गई। मृतक के परिजनों ने जताई हत्या की आशंका।
जानकारी मिली है कि पक्की सराय चौक पर रहने वाले बिस्मिल्लाह खान जो है पारिवारिक विवाद को लेकर करके अपनी पत्नी को ही गोली मारकर हत्या कर।
रामगढ़ जिले में एक व्यवसायी की हत्या की साजिश को पुलिस ने नाकाम कर दिया। पुलिस ने हत्या करने पहुंचे पांडे गिरोह के दो सदस्यों को हथियार के साथ धर दबोचा।
बोईसर क्राइम ब्रांच में एक केस दो सौ सत्तर बटा बीस दर्ज किया गया था। दो हज़ार बीस में महाराष्ट्र में ये एक बाइक चोर और चेन स्नैचर दो भाई ही हैं।
सरायकेला जिले में पुलिस की तत्परता ने मॉब लिंचिंग की घटना होने से बचा लिया। आदित्यपुर थाना क्षेत्र में बंधक बने एक युवक को पुलिस ने भीड़ से मुक्त कराया।
फिर मेरा बेटे बोलता मेरा मोबाइल नहीं है। जब बस्ती वाला दौड़ा रहा चोर को, तो चोर को पकड़ा, तो उसका पॉकेट से मेरा दो मोबाइल निकला।
भोजपुर के जलपुरा गांव में बदमाशों ने घर में सो रहे एक अधिवक्ता के बेटे को गोलियों से भून डाला। घायल का गंभीर अवस्था में एक निजी अस्पताल में इलाज चल रहा है।
घटना घटी है तो हम तो आरा में रहते हैं, कन्हैया सिंह के बगल में मेरा घर है। साढ़े बारह अढ़ाई बजे फोन आया कि गुरु को गोली लगा है, डॉक्टर साहब हम लेके आ रहे हैं। हम वहाँ से यहाँ आए हैं।
कैसे गोली लगा, कहाँ सोए थे ये?
घर में, कमरा में।
भोजपुर के रत्नागढ़ गांव में एक महादलित युवती की जघन्य तरीके से हत्या कर दी गई। मारने से पहले हत्यारे ने उसे बुरी तरह पीटा और गला दबाकर उसकी जान ले ली।
तो आइल नु तो ओकरा के मारे लागल आ ई सुत रहे उ है भुअरा।
कौन मारने लगा? अच्छा।
मारे लागल तो उ कहे लागल जे देखा हल्ला गुल्ला मत कर, ना तो तोरो के मार देबो।
जमशेदपुर के पोटका थाना क्षेत्र में मां बाप ने अपने ही बच्चे की गला दबाकर हत्या कर दी। पुलिस ने दोनों को किया गिरफ्तार।
मामला ये कि जमीनी विवाद रहलो, घर बनावत रहलो, मीना कर गइले हथियार लेके फारसा आ गणासी लेके आ सब जना डिपर रहलो, आई गइले लागल मारे आ काटे।
मुजफ्फरपुर जिले के पक्की सराय चौक में एक सनकी ने गोली मारकर अपनी पत्नी की हत्या कर दी। पुलिस ने हत्यारे पति को गिरफ्तार कर लिया है।
जानकारी मिली है कि पक्की सराय चौक पर रहने वाले बिस्मिल्लाह खान जो है पारिवारिक विवाद को लेकर करके अपनी पत्नी को ही गोली मारकर हत्या कर दी।
दिवंगत अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की मौत मामले में मुजफ्फरपुर के व्यवहार न्यायालय में बॉलीवुड के कई लोगों पर केस दर्ज किया गया है। मामले की अगली सुनवाई इकतीस मार्च को होगी।
सुशांत सिंह राजपूत मौत मामले में अहम सुनवाई आज प्रथम अपर जिला सत्र न्यायाधीश श्री रामेश मालवीय जी के यहाँ होनी थी।